Devnarayan भगवान की, देवनारायण भगवान की, धनवती साधु माता की, सवाई भोज महाराज की। आज हम सब एक ऐसे कर्मयोगी को याद कर रहे हैं, स्मरण कर रहे हैं, जिन्होंने अपना पूरा आवाज नहीं आ रही, जिन्होंने अपना पूरा जीवन समाज सेवा के लिए समर्पित किया। श्री रामगोपाल जी गार्ड हमारे बीच में सशरीर उपस्थित नहीं है, लेकिन उनके विचार, उनके कार्य, उनकी सेवा हम सबको स्मरण भी हो रही है और महसूस भी हो रही है। व्यक्ति समाज में रहे, शरीर सशरीर रहे न रहे, लेकिन जिसने जीवन भर अपने आप को समाज के लिए समर्पित किया हो, जिसका जीवन केवल सेवा हो, जो किस तरीके से लोगों के सामाजिक आर्थिक जीवन में परिवर्तन हो सकता है, उसके लिए पूरा जीवन समर्पित कर दिया हो, ऐसे कर्मयोगी की हम जन्म शताब्दी मना रहे हैं। मुझे खुशी है कि उनकी स्मृति ग्रंथ को भी आज विमोचन होने का अवसर प्राप्त हुआ है, ताकि उनके जीवन के कुछ क्षण, केवल उनके जीवन को पूरा लिखना पड़ेंगे तो कई किताबें छोटी पड़ जाएगी, लेकिन उनके जीवन के जो महत्वपूर्ण क्षण है उनको मोहनलाल जी ने कुछ शब्दों में लिखने का प्रयास किया है। वो भी मानते हैं कि उनका एक विराट व्यक्तित्व था, उनका विराट जीवन था। उस विराट व्यक्तित्व जीवन को कभी कलम से लिखना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी उन्होंने प्रयास किया है। इसके लिए मैं उनको बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं। अभी मैं एक चित्र देख रहा था, उनकी स्मृति की कुछ झलकी यहां लगी हुई थी और मुझे पता है कि जब उन्होंने गुर्जर संघर्ष के लिए सबसे पहले जब आंदोलन किया था, आमरण अनशन किया था, और आमरण अनशन के बाद जब पहली मीटिंग हुई थी तो मेरे घर पे हुई थी, आप भी उपस्थित थे। तो मुझे पता था कि कितने वे समाज के लिए समर्पित थे। न पद की लालसा, केवल मेरा समाज जो सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़ गया है, मैं कैसे उस समाज को आगे लाऊं, कैसे समाज के नौजवान युवतियों को अच्छी शिक्षा, अच्छी संस्कार, अच्छी संस्कृति के माध्यम से उसको अग्रिम पंक्ति पर लाने का काम करूं। क्योंकि जब हम गुर्जर समाज का इतिहास पढ़ते हैं, उनकी विरासत को याद करते हैं, तो इतिहास और विरासत हमेशा वीरता का रहा है। इतिहास, विरासत और विरासत बलिदान की, समर्पण की रही है। हम पन्नाधाय का बलिदान को कैसे भूल सकते हैं? इससे बड़ा समर्पण और त्याग क्या हो सकता है? ये समर्पण, त्याग, सेवा इस गुर्जर समाज की हमेशा संस्कृति में रहा है। और इसलिए जब आप विरासत को याद करते हो, इतिहास को याद करते हो, तो भगवान देवनारायण जी ने किस तरीके से समाज के कल्याण के लिए समाज में होने वाले अत्याचार के खिलाफ, गौ माता के लिए उस समय उनका जीवन समर्पित रहा था। ऐसे कितने इतिहास विरासत की कहानी है। जब राजा योद्धा के रूप में, राजाओं की सेना युद्ध के रूप में लड़ती थी, उस समय भी युद्ध में सग्रिम अग्रिम पंक्ति पर गुर्जर समाज के लोग रहते थे। और भारत में नहीं, भारत के बाहर भी जब जब भी राजाओं की सेना गई, अंग्रेजों ने भारत के सैनिकों को भेजा, उस समय भी गुर्जर समाज की वीरता और साहस का इतिहास और कहानी आज हम सबको प्रेरणा देती है। जब हम विरासत की बात करते हैं तो हम आज के इतिहास की बात भी करते हैं। आज भी देश की सेवाओं, देश की सीमाओं की रक्षा करने का सवाल हो, एक सैनिक के रूप में कितने हमारे नौजवानों ने बलिदान दिया देश के लिए, उनका बलिदान, उनकी कुर्बानियां हम सबको प्रेरणा देती है। अब कैसे भूल सकते हैं अंग्रेजों के शासन के खिलाफ एक किसान आंदोलन के रूप में आजादी की लड़ाई लड़ी विजय सिंह जी पथिक ने, और उस समय किसानों के आत्मसम्मान, स्वाभिमान के लिए एक लंबा समर्पित आंदोलन करने का प्रयास किया। ऐसे बहुत सारे वीरता, साहस, धर्म को बचाना हो आध्यात्मिक के लिए एक बहुत बड़ा इतिहास विरासत रही है, जिनको शब्दों में और कुछ नामों से बोला नहीं जा सकता। और आज भी मैं देखता हूं कि आज भी समाज सेवा के लिए जिस गांव में रहते हैं, जिस ढाणी में रहते हैं, वहां पर कुछ भी आपदा हो, संकट हो, पीड़ा हो, गुर्जर समाज हमेशा अग्रिम पंक्ति के लिए, सेवा के लिए समर्पित रहता है।
और इसीलिए इस विरासत, इस इतिहास और वर्तमान में रामगोपाल जी गार्ड जैसे लोगों के योगदान के कारण ये स्वाभिमान समाज आज भी इसका हर जगह समर्पण और सेवा के अंदर एक इतिहास है। श्री रामगोपाल जी गार्ड साहब ने जब समाज बिखरा हुआ था, समाज में सामाजिक चेतना लाने का काम करने की आवश्यकता थी, समाज में सामाजिक कुरीतियों को समाप्त कर कर शिक्षा के माध्यम से समाज में आर्थिक सामाजिक परिवर्तन लाने थे। उस समय समाज को एक संस्कार में, एक माला में जोड़ने का काम, समाज को संगठित करने का काम रामगोपाल जी गार्ड साहब ने किया, जिन्होंने पहला संगठन खड़ा किया। उस संगठन की विरासत को आज हमारे पूर्व मंत्री कालूराम जी गुर्जर साहब बढ़ा रहे हैं और कुछ बदलाव भी हुआ है, कुछ सामाजिक बदलाव हुआ है, आर्थिक बदलाव हुआ है, लेकिन हमारा लक्ष्य कुछ और है। जिस तरीके का गुर्जर समाज का इतिहास है, विरासत है, उनकी संस्कृति है, संस्कार है, उनके जीवन में आध्यात्मिक धर्म है, हमारा लक्ष्य अभी बहुत दूर है। हमें समाज के उस अंतिम व्यक्ति के जीवन में परिवर्तन लाना है और उस परिवर्तन के लिए सामूहिक प्रयास करने की आवश्यकता है। जो समाज में आगे बढ़ गए हैं, जो समाज में पढ़ चुके हैं, केवल उनको अपना परिवार तक शिक्षित नहीं, उसको समाज के अंतिम व्यक्ति को शिक्षित दक्षित करने के लिए रामगोपाल जी गार्ड के जीवन को स्मरण करना होगा, उनके जीवन को याद करना होगा, उनकी कार्यों की प्रेरणा लेनी होगी। और हम चाहते हैं जो वीरता, शूरता, स्वाभिमान समाज में है, दूर दराज के भी जंगल में रहकर लोगों की सेवा करने का काम कर रहे हैं, उनके लिए एक बार और सामूहिक प्रयास करने की आवश्यकता है। हमें बहुत समय नहीं गुजारना, समय के साथ तो परिवर्तन होता ही है, लेकिन कम समय में ज्यादा लक्ष्यों को प्राप्त करना, कम समय में समाज में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन लाना, यह हम सबकी सामूहिक जिम्मेदारी है। अगर हमें देश को आगे बढ़ाना है, देश को समृद्ध बनाना है, राष्ट्र को खुशहाल बनाना है, तो सभी समाजों को सामूहिक प्रयास करने की आवश्यकता है। जब समाज पिछड़े वंचित समाज आगे बढ़ेगा, उनका नौजवान बदलती शिक्षा प्रणाली के अंदर एक सामर्थ्य नौजवान बनेगा। हमारी बेटियां जो आज चाहे सीमा पर रक्षा करने का काम हो, चाहे फाइटर प्लेन चलाने का काम हो, चाहे रेल चलाने का काम हो, चाहे विज्ञान में हो, टेक्नोलॉजी में हो, इंडस्ट्रीज के अंदर, सर्विस सेक्टर के अंदर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है जिस क्षेत्र में हमारी बहन और बेटियों ने कीर्तिमान हासिल नहीं किया हो। लेकिन अगर देश आगे बढ़ाना तो सभी समाजों को आगे बढ़ना पड़ेगा, और सभी समाजों को आगे बढ़ाने के लिए उस समाज को तो प्रयास करना ही होगा, लेकिन जो समाज के लोग आगे बढ़ गए हैं उनको और कड़ी मेहनत और कड़ी परिश्रम करने की आवश्यकता है और समर्पण सेवा से काम करने की आवश्यकता है। मेरा विश्वास है कि हमने हमारे जीवन के कुछ क्षण, कुछ दिन जो कुछ भी समाज से प्राप्त किया है, इस समाज को अगर समर्पित करेंगे तो मेरा विश्वास है गुर्जर समाज का जो सामर्थ्य नौजवान मैं देखता हूं, जो शारीरिक रूप से समर्थ है, जो मन मस्तिष्क से समर्थ है, जिनमें अच्छे संस्कार हैं, अच्छे विचार हैं, हमारी बेटियां जो किसी भी क्षेत्र में चले जाए, खेल के क्षेत्र में चल जाए तो कितनी गुर्जर समाज की बेटियों ने नाम किया है। विज्ञान का क्षेत्र हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कोई सेक्टर नहीं जिसने गुर्जर समाज की बेटियों ने नए कीर्तिमान हासिल नहीं किए हैं।
लेकिन हर बेटी को आगे बढ़ना है। समाज के हर नौजवान को सामर्थ्यवान नौजवान बनाना है। यह हमारे नौजवानों की सामर्थ्यवान शक्ति, उनकी बौद्धिक क्षमता, उनके नवाचार, नए इनोवेशन करने के सोच, चिंतन, ये देश को आगे बढ़ाने का काम कर रही है। और इसलिए मेरा आप सबसे निवेदन है कि हम सब जहां भी रहते हैं, जिस स्थान पे भी रहते हैं, हमारे चिंतन में, हमारे विचार में हमारा समाज होना चाहिए। हमारे समाज में कोई बेटा बेटी बिना पढ़ी न रह जाए, जो हमारी पुरानी पीढ़ी रह चुकी है। आने वाली पीढ़ी को एक सामर्थ्यवान, एक शिक्षित पीढ़ी तैयार करनी है और इसके लिए हर व्यक्ति की जिम्मेदारी है, सामूहिकता के साथ मिलकर जिम्मेदारी है। संगठन जोड़ने का काम करते हैं। संगठन की सामूहिक संस्कृति नई ऊर्जा देने का काम करती है। संगठन समाज को तोड़ने का काम नहीं करते। मैं जब समाजों के बीच में जाता हूं तो मैं कहता हूं कि समाज जोड़ने का काम करते हैं, समाज भारत को नई ताकत देने का काम करते हैं, समाज भारत को सामर्थ्यवान बनाने का काम करते हैं। इसलिए जितना समाज सामर्थ्यवान होगा, जितना हमारा नौजवान बौद्धिक क्षमता से शिक्षित होगा, उतना ही देश आगे बढ़ेगा। और इसीलिए हमें ऐसे कर्मयोगियों के जीवन को पढ़ना पड़ेगा जो साधन नहीं थे, न साधन थे, न संचार के साधन थे, न समाज इतना शिक्षित था, दीक्षित था, लेकिन स्वाभिमान शुरू से रहा है। सभ्यता और संस्कृति को बचाने का काम शुरू से किया, उसको नई चेतना देने का काम किया। रामगोपाल जी गार्ड, करोड़ी सिंह जी भैंसला, ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने अपनी अच्छी सेवाओं को त्याग पत्र देकर, छोड़कर जब यहां पर आए तो समाज के लिए समर्पित कर दिया। और आज ऐसे महापुरुषों की जब हम जन्म शताब्दी मनाते हैं तो हमें भी नई प्रेरणा मिलती है। उनके विचार, उनकी सोच, उनके चिंतन, उनकी दूरदृष्टि हम सबको प्रेरणा देती है। मुझे आशा है रामगोपाल जी गार्ड के जीवन, तप तपस्वी कर्मयोगी का जीवन हम सबको प्रेरणा देता रहेगा और हम उनकी प्रेरणा से इस समाज को नए उत्थान, नई समृद्धि, खुशहाली के लाने का प्रयास करेंगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और मुझे आशा है कि हम सामूहिकता से काम कर कर इस समाज को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का काम करें। यही हमारा सामूहिक प्रयास होना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।